दोस्तो इस तरह से दवा को सिघली पिसमें पड़ता है मैं पिसने के बाद दवा को पैर में लगाओंगी किसे दवा मेरे पो सो दिलाया है और बोला है इसको लगाओ । इससे जखम आश्ये होंगे इसके लिए मैं ये दवा पीस रही हूँ दोस्तो देखे इस तरह से दवा का टोरी में पेशे जमा की हूँ ए देखे पहर में लगा रही हूँ जखम छोड़के जखम के आस पास लगाना है जखम के अंदर नहीं लगाना है इससे बोलते पीप और गयरा जो भी अंदर जखम के गंदगी रहेगी सब खिच के निकाल लेगा ये कोई एक सस्क्राइवर ने मुझे दवा बताए और खरदने के लिए पैशे दिये खरद के लेके आई हूँ ए आठ दिन की दवा हजार रुपे के आ जाती है इस तरह से मुझे पीश के रोज रोज इसे पटोरी में लेके और भी इसमें इसके साथ दवा है मिक्स करके लगा दोस्तों मेरे ब्लोग को आगे बढ़ाईए लाइक करिये सस्क्राइब करिये साइर करिये प्लीज दोस्तों मेरी मदद करिये मैं अगले ब्लोग में भी आप लोगों के बताई हूँ मैं हाथ पर से हैंडी केप हूँ मेरे दोनों पैर में जखा में मैं नहीं चल पाती प्लीज मेरा कोई नहीं है मेरी मदद करिए दोस्तों मेरे ब्लोग को आगे बढ़ाने में प्लीज मेरी मदद करिए